कैसे पड़ा दुर्गा के प्रथम स्वरूप का नाम शैलपुत्री। नमस्कार दर्शकों, आज पहला नवरात्र है और आज के दिन पूजा की जाती है मां दुर्गा जी के पहले स्वरूप में शैलपुत्री की। माता का प्रथम स्वरूप शैलपुत्री के नाम से जाना व पूजा जाता है। शैलपुत्री ही नव दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा हैं। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री स्वरूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। नवरात्र पूजन में प्रथम दिवस इन्हीं की पूजा और उपासना की जाती है। इनका वाहन वृषभ है और इसीलिए यह देवी वृषारूढ़ा के नाम से भी जानी जाती है। इस देवी ने दाएं हाथ में त्रिशूल धारण कर रखा है और बाएं हाथ में कमल सुशोभित है। यही सती के नाम से भी जानी जाती है। एक बार सती के पिता प्रजापति दक्ष ने यज्ञ किया तो इसमें सारे देवताओं को निमंत्रित किया, पर भगवान शंकर को नहीं। सती अपने पिता के यज्ञ में जाने के लिए विकल हो उठी। शंकर जी ने कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया है, उन्हें नहीं। ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। परंतु सती संतुष्ट नहीं हुई। सती का प्रबल आग्रह देखकर शंकर जी ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। सती जब घर पहुंची तो सिर्फ मां ने ही उन्हें स्नेह दिया, बाकी सभी ने भगवान शंकर के प्रति तिरस्कार वाले शब्द कहे। दक्ष ने भी उनके प्रति अपमानजनक वचन कहे। इससे सती को दुख पहुंचा। वे अपने पति का यह अपमान सह न सकीं और योग अग्नि द्वारा अपने आप को जलाकर भस्म कर लिया। इस दुख से व्यथित होकर भगवान शंकर ने तांडव करते हुए उस यज्ञ का विध्वंस कर दिया। यही सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मी और शैलपुत्री कहलाई। शैलपुत्री का विवाह भी फिर से भगवान शंकर से हुआ। इस प्रकार देवी शैलपुत्री भगवान शिव की अर्धांगिनी बनी। Channel Divya की तरफ से आप सभी को प्रथम नवरात्र की हार्दिक बधाई।